आज हजारों लोग ऐसे हैं कलीशिया में जिनको दस-दस साल हो गएं प्रार्थना करते हुए कि परमेश्र मुझे पवित्र आत्मा से क्या कर भर मुझे गहर भाषा चाहिए और आज तक गहर भाषा उनके पास आया नहीं क्योंकि उन्हें क्या लगता है किसी दिन उपर से दया होगी और उपर वला नीचे दे के बोलता है तो कब बुद्धिमान बनेगा क्योंकि बाइबल कहती है आत्मा से परिपूर्ण होते जाओ इसकी जिम्मारी अगर मैं आपको ये बोलूँ जाओ अभी लुधियाना चले जाओ इसका मतलब मैं देख चुका हूँ लुधियाने जाने का रस्ता आपको मालूम है लुधियाने जाने का किराया आपके पास है आप लुधियाना जा सकते हो मैं आपने दो साल के बच्चे को नहीं बोलूगा जा लुध्याना मुझे मालूम है वो अभी अकेला लुध्याना नहीं जा सकता पर आप जा सकते हैं पर मेश्वर ऐसा वचन आपको कभी नहीं बोलेगा जो आप पूरा नहीं कर सकते अगर वो कह रहे हैं कि आत्मा से परिपूर्ण होते जाओ तो किसके जिम्मेवारी ही और उसने आगे लिखा भी कैसे परिपूर्ण होना कहता आपस में कहता speaking to yourself अपने आप से कहता बात कर आज की problem बता क्या है कलिसिया आप उन चीज़ों को मुझे नहीं निकालते हो जो आप देखना चाहते हो आपके मुझे वो चीज़े निकलती है जो आपको डिस्ट्रॉई करती है जो आपको नाश करती है आपका आप अपने मुझे वो चीज़े नहीं निकालते हो जो आपके मुझे निकलेगा पर मेश्वर बदल नहीं सकता हूँ शेतान दिखाना तरी बाजू सुने वचन कह रहा है उसके कोड़े खाने से तो क्या बोलोगे जो वचन कहते है पर तुम्हें मिला क्या सुनना बन पैरलाइज़ज क्यों तुमने वो बोला जो तुमने महसूस किया अगर आत्मा से भरने की जिम्मेवारी किसकी आपकी चेंगे होने की जिम्मेवारी किसकी आपकी सुलेमान अमीर था जिम्मेवारी किसकी थी सुलेमान की बुद्धी मान था क्यों मांगा उपर से अपने आप कुछ नहीं गिरता और ना गिरेगा पहला कुरंथिया उसकी चौदा उसकी तीन आयत में लिखा प्रंतु जो भविश्यवानी करता है वे मनुश्यों से शांती उपदेश और शांती की बाते कहता है जो अन्य भाशा में बाते करता है वो अपनी उन्ती करता है जो भविश्यवानी करता है वो कलिस्या की उन्ती करता है मैं चाहता हूं कि तु सब अन्य भाशा में बाते करो पर ये चाहता हूं कि तुम भविश्यवानी करो कहता मैं चाहता हूँ तुम सब अन्य भाश में बातने करों पर ये ज़्यादा चाहता हूँ कि तुम क्या करो भविश्यवानी का मतलब सिर्व नाम बताना नहीं होता अब अपने लाइफ के लिए भविश्यवानी करते है रोज उठके कि परमिशन मेरे लिए रास्ते खोलने जा रहे है मैं अपनी लाइव में आगे बढ़ने जा रहा हूँ आवचन को लेके अपनी लाइव पे भविशेवा नहीं कर सकते हूँ कि धर्मी अपने दुपहर तक जैसे सूरे बढ़ता जाता है उसका परकाश बढ़ता जाएगा आज सुबह जब मैं उठाओं मैं डिकलेर करता हूँ मेरा परकाश बढ़ता जाएगा मेरी चर्च का परकाश बढ़ता जाएगा मैं हर एक चीज में बढ़ता जाओंगा ये आपके लिए प्रोफेसी मेरा पती नशे छोड़ने वाला है हम एक दिन इकठे होने वाले है ये आप के लिए प्रोफेसी है पर आप बोलते क्या हो मेरा पती नशेडी है आप बोलते क्या हो मैं बड़ी दुखी हूँ आप बोलते क्या हो मैं बहुत बिमार हूँ आप बोलते क्या मुझे बहुत करजाए बाइबल करते जो गरीब है वो बोले मैं क्या हूँ अमीर हूँ जो पूर है बोले मैं आशिशी तूँ जो कमजोर है बोले मैं बलवान हूँ वोकि बोलने से आप होंगे आप होंगे मैंने का पर आप बोलते कुछ हो एक्सपेक्ट खुदा आपको दे ऐसा नहीं हो सकता उसने कहा तेरे मौ में जीवन तेरे मौ में मौत आप सारी उमर वेट करते रहोगे Holy Spirit से भरने की और ऐसे दुनिया छोड़ जाओगे बिना Holy Spirit के जब तक आप खुद नहीं भरोगे अपने आपको कदा आपस में बाते करो आपस में मतलब अपने आप से भजन साहिता से ये खौबा मेरा चरवा है मुझे घटी ना होगी Hallelujah मेरे निकेट हजार दाइने और दस हजार गिरेंगे वो मेरे पास ना आएगा वो अपने दूतों को मेरे निमीता के देगा जागे मैं जाओ वो मेरे रक्षा करें मैं रोज बोलूँगा हाई ना दाउद कदम मैं नहीं डरूँगा इसका मतलब यह निए उसके अंदर डर नहीं था वो डर रहा था पर उसने मूझे निकाला मैं नहीं डरूँगा 365-66 बार Bible कहती है मत डर मैं तेरे साथ हूँ हर रोज के लिए वचन कहते है मत डर मैं तेरे साथ हूँ पर आप क्या कहते हो मुझे डर है कहिए बिमारी मुझे मार ना दे अच्छा इंसान भी फसते है जब डरता है अयूब कहता जिस बाद से मुझे डर था वो मुझे पे आन पड़ी अयूब के उपर वो परिक्षा आने का कारण अयूब का डर था बाइबल कहती और परमेश्वत डर पोग लोगों को यूज नहीं करता और डर निकालने के लिए वो कुछ भी कर सकता है मुझे डर है हाई मेरा पती मुझे छोड़ ना दे मुझे डर है मेरा बिजनस कही फेल ना हो जाए और आपके डर को शैतान सूंगते है और फिर उसके विशे में काम करना शुरू करते है एक बंदा डायलेजिस युनिटी में काम कर रहे है और पवितरताई में सेवा में रहने बंदा और उसके मुझे क्या निकल रहे हाई परमिश्वर मेनु कदी किटनी तर रोग ना हो भी हाई बड़ा दुखी है और दुखी होन वाला रोग है हाई जिदी किटनी खराब हो ने मारी जंदा बंदा हाय प्रमू जो मर्जी होते पर कटनी रोग मेनु कदी ना होय कदी रोग होया हो एक इटनी बदलाने पड़ी उसको कि सेवा मेरे ने वाला इंसान है अब इतरताई मेरे ने वाला इंसान आप डरेंगे शेतान फाइदा उठाएगा कोई महा रोग आपका हिस्सा नहीं, कोई किट्नी रोग आपका हिस्सा नहीं, कोई कैंसर आपका हिस्सा नहीं, कोई टीवी आपके परिवार का आपका हिस्सा नहीं, आपके परिवार का कैंसर हिस्सा नहीं, शूगर हिस्सा नहीं, बीपी हिस्सा नहीं, स्ट्रोग हिस्सा नह अध्रंग हिसा नहीं, करीभी हिसा नहीं, कमजोरी हिसा नहीं, शर्मित की हिसा नहीं, प्लट के रोग हिसा नहीं, प्लट के रोग हिसा नहीं, शोटी उपर हिसा नहीं, अबला हम बाजिरे वाले, अबला हम बाजिरे वाले, अलेलुया!